लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए यह कोई आश्चेरे की बात नहीं है कि सल्मान खान भारत में सबसे बड़े सूपरस्टार्स में से एक है जिनकी फैंट फॉलो इंग की कोई सीमा नहीं है एक फोर्टल की हालिया रेकोर्ड के अनुसार सल्मान खान स्टार रेंकिंग की लिस्ट में टॉप पर अपनी जगह बनाए हुए हैं यह कोई आस्चेरे की बात नहीं है कि सल्मान खान भारत में सबसे बड़े सूपरस्टार्स में से एक हैं जिनकी फैंट फॉलो इंग की कोई सीमा नहीं है एक फोर्टल की हालिया रेकोर्ड के अनुसार सल्मान खान स्टार रेंकिंग की लिस्ट में टॉप पर अपनी जगह बनाए हुए हैं जिसे फिल्म उपनिंग और लोकप्रियता के आधार पर तैयार किया जाता है सल्मान एक बड़े अंतर से लिस्ट में टॉप जगह पर हैं और इस लिस्ट में जगह बनाने वाले दूसरे नंबर पर अक्षे कुमार है अक्षे की तुलना में दो गुना से अधिक नंबर सल्मान ने हासिल किये हैं इस लिस्ट में अक्षे कुमार 887 पर हैं जबकि सल्मान 1718 नमबर्स के साथ सबसे आगे हैं। जब दुनिया भर में सबसे बड़ी फैंट फॉलोइंग की बात आती है तो सल्मान खान की अपनी खुद की एक लीग है जो सभी आयू वर्ग और शेत्र से परे है और खासकर यु के लिए ब्रांड के लिए ब्रांड एमबेसेडर के रूप में साइन किया गया है। आपको बता दे कि कोरोना वायरस की वज़े से लोगों के सारे काम ठप हो गए है। लोकडाउन के इन मुश्किल दिनों में उन लोगों के लिए ये बेहत संकट का दौर है जो रोज कमात खाते हैं। ऐसे डेली वरकर्स के लिए बॉलिवुड लगातार काम कर रही है। इस लिस्ट में भी सल्मान अक्षे टॉप पर बने हुए है। दोनों लगातर कोरोना पीड़तों की मदद में लगे हुए है। दोनों हर मुमकिन कोशिश कर लोगों को जाग रोख करने के सा साथ जरूरतमंदों की मदद में जुटे हुए है। बात करें बलिवुड के दबंग खान यानी सल्मान खान की जिन्होंने फिल्म इंडिस्ट्री के 25,000 दिहारी मददूरों की मदद करने का ऐलान किया। उन्होंने 6 करोड रुपे की धनराशी 20,000 वरकर्स को दी थी इसने एक काम के बाद उन्होंने एक बार फिर से मदद के हाथ बढ़ाए हैं। सल्मान खान वरकर्स के खातों में पैसा ट्रांस फफर करवाने के बाद भूखे मजदुरों और गरीबों के लिए राशन का भी इताउन जाम किया है। सल्मान खान के इस कदम की सोशल मीडिया पर जम कर तारीफ हो रही है। तो वही दूसरी तरफ बॉलिवूड के खिलाडी अक्षे कुमार ने महामारी के खिलाव जारी जंग में अब तक की सबसे बड़ी रकम दान की है। अक्षे कुमार ने 25 करोड की रकम PM Care's Fund को डिनेट किया। उसके बाद अक्षे ने BMC को 3 करोड का दान दिया है। अक्षे ने ये दान पी-पी, मास्क और कोरोना टेस्टिंग किट के लिए दिया है।